तो वेलकम डियर स्टूडेंट्स, अब हम लोग इनइक्वलिटी में कुछ और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। तो अब जैसे देखो, cos of x greater than equals to zero, तो cos x का फंडामेंटल नेचर ऑफ ग्राफ कुछ ऐसा दिखता है। Basic nature of graph of cos x looks like this, ठीक है। तो ये जीरो है, ये पाई बाई टू है, ये minus of pi by two है, ये कितना है पाई, ये कितना है थ्री पाई बाई टू। तो हमने तुमको सिखाया क्या है, कोई भी एक ब्रांच पकड़ो, ठीक है। तो cos x zero से ज़्यादा होना चाहिए, यानी वो ब्रांच जो x axis के ऊपर है, ले लिया। तो अब देखो डोमेन पे कोई रिस्ट्रिक्शन है क्या, तो आंसर है नहीं। तो डोमेन पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो फिर क्या करो, general period two n pi attach कर दो बाउंड्री पर, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा, x belongs to union of closed interval two n pi minus pi by two से two n pi plus pi by two, ठीक है। अब वीडियो पॉज करो और सेकेंड क्वेश्चन ट्राई करो। देखो सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है। सेकेंड क्वेश्चन ये कह रहा है जो cos of five x by three greater than equals to zero, तो इसके लिए क्या सिखाया मैंने, put five x by three equals to t, it looks like cos t greater than equals to zero. तो t के लिए सॉल्यूशन ढूंढो, तो t क्या आएगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब तुम्हारा पहला काम ही रहेगा जो पहले जनरल पीरियड ऐड करना है फिर सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो इसके जस्ट बाद तुरंत जनरल पीरियड ऐड कर दो और फिर सिंप्लीफाई करो। तो जैसे ही थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो six n pi minus of three pi by two, ये क्या आ जाएगा six n pi plus three pi by two, five से डिवाइड कर दो तो six n pi by five minus three pi by ten, ये क्या आ जाएगा six n pi by five plus three pi by ten. X belongs to closed interval और यूनियन लगा देना, यही तुम्हारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो सवाल ये उठता है जो क्या हम यही ब्रांच सेलेक्ट करें, तो हमने क्या बताया, कोई भी एक ब्रांच चुन लो जो इसको सेटिस्फाई कर रहा हो।
ठीक है, तो ऐसा चुनो जो कॉमन दिखे। तो इस या तो एक नज़र ऑप्शन पे डाल लेना या तो वाई एक्सिस के आसपास का चुनो, ठीक है, बट वो ज़्यादा कन्वीनियंट ये है जो एक नज़र ऑप्शंस पे डाल लेना। अब वीडियो पॉज करो, थर्ड क्वेश्चन बनाओ। क्या कर रहा है, cos of x greater than equals to minus one by two. तो मुझे वो सॉल्यूशन चाहिए जो माइनस हाफ से ज़्यादा है। तो माइनस हाफ यहाँ कहीं इंडिकेट हो रहा है, तो यहाँ से एक लाइन खींचो। तो अब minus half, minus half value क्या कहाँ पे आएगा, pi minus pi by three, two pi by three. और इधर भी क्या आएगा, minus of two pi by three, ठीक है। तो वन ऑफ द ब्रांच मिल गया, माइनस हाफ से ज़्यादा वन ऑफ द ब्रांच पकड़ा, आगे वही कहानी। तो आंसर डायरेक्टली मैं लिख दूं, x belongs to union of two n pi minus pi by three से two n pi plus two pi by three. Now moving ahead, अब इस तरह के क्वेश्चन में अब तुम्हें सॉल्व करना है, solve four sine square x minus of eight sine x plus three, ठीक है। तो शुरुआत कैसे करोगे इस तरह के क्वेश्चन का? तो देखो इस तरह के क्वेश्चन का शुरुआत कैसे करोगे, तो सबसे पहले फैक्टराइज कर लेते हैं। तो जैसे ही फैक्टराइज करो तो यहाँ पे क्या आया, four sine square x minus six of sine x minus of two sine x plus three less than equals to zero. तो यहाँ से टू साइन एक्स कॉमन ले लो, तो बचा कितना, two sine x minus three. यहाँ से माइनस वन कॉमन ले लो तो क्या आया, two sine of x minus three. Factorise होकर के ये क्या प्रोवाइड किया, तो two sine x minus three, two sine x minus one less than equals to zero. तो यहाँ से क्रिटिकल पॉइंट्स क्या आया, half and three by two, but sine की वैल्यू थ्री बाई टू तक कभी पहुँचेगी ही नहीं। इफेक्टिवली यहाँ से साइन की लोअर लिमिट हाफ हो गई एंड अपर लिमिट वन हो गई। तो वन ऑफ द ब्रांच चुन लो, हाफ से ज़्यादा तो greater than pi by six, smaller than pi by two. Final answer domain पे कोई रिस्ट्रिक्शन है? यस, जीरो से टू पाई तक बोला है। तो ग्राफ में देखो जीरो से टू पाई तक में, तो जीरो पाई टू पाई, हाफ से ज़्यादा वन से कम, तो जो ये एक ब्रांच मिला यही फाइनल आंसर है। अब इसमें जनरल पीरियड अटैच नहीं करोगे। क्यों नहीं करोगे? क्योंकि क्वेश्चन सेटर ने डोमेन रिस्ट्रिक्ट करके तुम्हें प्रोवाइड किया है। ठीक है, अब वीडियो पॉज करो और सेकेंड क्वेश्चन खुद से ट्राई करो। ठीक है, एक ही जैसा है यहाँ पर, बस इसमें कह क्या रहा है, two sine square x plus sine x minus two, minus two इधर ले आओ, फैक्टराइज करो और जो सॉल्यूशंस आ रहा है उसको माइनस पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू में अटेम्प्ट करो। ठीक है बच्चे, देखो तुम्हारा आंसर मैच हुआ या नहीं। तो I hope तुम्हें यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन ट्राई करो, मतलब वीडियो पॉज करके पहले इन क्वेश्चंस को ट्राई करो और देखो तुम्हारे पास रिजल्ट्स क्या आ रहा है। ठीक है, तो सेकेंड क्वेश्चन का आंसर आया क्या तुम लोगों का? ओके, तो सेकेंड क्वेश्चन का फाइनल आंसर अब मैं लिखने वाला हूँ। ठीक है, देख लो क्या आ रहा फाइनल आंसर तुम्हारा। तो सेकेंड क्वेश्चन का तुम्हारा फाइनल आंसर ये फैक्टराइज होके आया होगा sine of x sine of x minus half greater than equals to zero. इसका सॉल्यूशन आया होगा साइन एक्स इधर लेस देन इक्वल्स टू जीरो और sine x greater than equals to half. Pi by two से थ्री पाई बाई टू में ढूंढो लेस देन जीरो, तो लेस देन जीरो कब आएगा? जब ये थर्ड क्वाड्रेंट में होगा, पाई से थ्री पाई बाई टू। और हाफ से ज़्यादा कब होगा? जब ये पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू में हो। तो ये जब पाई बाई सिक्स से फाइव पाई बाई सिक्स में हो, तो इसका फाइनल आंसर क्या आया? X belongs to pi by six से five pi by six union pi से थ्री पाई बाई टू। ठीक है, अब वीडियो पॉज करो और थर्ड क्वेश्चन ट्राई करो। देखो थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, sine square x minus cos square x greater than sine square x greater than cos square x. तो इसको लेफ्ट हैंड साइड ट्रांसफर कर दो, माइनस कॉमन लो। तो जैसे ही तुमने माइनस कॉमन लिया, इनइक्वलिटी साइन चेंजेज, तो it looks like cos square x minus sine square x smaller than zero. ये आइडेंटिटी किसका होता है? Cos two x smaller than zero. अब आगे का कहानी मालूम है, cos of x smaller than zero लेना है, तो देखो टू एक्स कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, तो two x lies between पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू। अब सिंप्लीफाई मत करो, पहले जनरल पीरियड अटैच करो, डोमेन पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो जनरल पीरियड अटैच कर दिया। ओके, टू से डिवाइड करो तो it look like n by n pi plus pi by four से n pi plus three pi by four, यही तुम्हारा आंसर हो गया। तो आंसर लिखने का तरीका x belongs to union n belongs to integer, n pi plus pi by four, n pi plus three pi by four. Got it? अब आओ यहाँ tan x greater than zero. तो देखो एक बार क्विकली tan x का ग्राफ रिवाइज कर लेते हैं। tan x का फंडामेंटल नेचर ऑफ ग्राफ कुछ ऐसा दिखता है, जीरो, ये pi by two, pi by two से एसिम्प्टोट्स प्लॉट करो, ये है minus of pi by two, फिर कितना आएगा पाई, देन कितना आएगा three pi by two, then minus pi, then minus three pi by two. तो tan x का फंडामेंटल नेचर ऑफ ग्राफ ऐसा होता है। अब देखो tan x zero से ज़्यादा होना चाहिए, वन ऑफ द ब्रांच चुन लो जीरो से ज़्यादा वाला, तो ये, तो ये जीरो से कहाँ तक जाएगा पाई बाई टू तक। पहले का आंसर आया x belongs to zero से पाई बाई टू। और मैंने तुमको बता रखा है फॉर tan एंड कॉट इनकी पीरियड पाई होती है, तो इनका general period n pi add करना है, बाकी सब में टू एन पाई ऐड करना है। तो x belongs to union of boundary पे एन पाई ऐड कर दो, तो जैसे ही एन पाई ऐड करोगे what you will get n pi to n pi plus pi by two. ये तुम्हारा सॉल्यूशन सेट आ गया, ठीक है। Now moving ahead, second question, tan three x greater than equals to one कहा उसने। अब वो क्या कर रहा है, tan three x greater than equals to one, तो for the time being put three x equals to t, तो it is tan t greater than equals to one. तो वन यहाँ कहीं लोकेट करो, वन का कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या आएगा पाई बाई फोर से कहाँ तक जाएगा पाई बाई टू, तो t greater than equals to pi by four but smaller than pi by two. अब हमने क्या बोला है, तुम्हारा पहला काम है डोमेन रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, जनरल पीरियड पहले ऐड करो फिर सिंप्लीफाई करो।
Reason because period affected by coefficient of x. 3 से डिवाइड करो तो ये n pi by three plus pi by twelve, ये n pi by three plus pi by six. So x belongs to closed n pi by 3 to pi by 12 से n pi by 3 plus pi by 6, ये तुम्हारा आंसर आएगा। ठीक है, यहाँ तक आई होप तुम्हें समझ में आ गया होगा। अब थर्ड वन खुद से ट्राई करो, tan x lies between 1 से रूट थ्री, तो इसका इंटरवल आ गया हो गया पाई बाई फोर से पाई बाई थ्री। डोमेन रिस्ट्रिक्शन नहीं है, टू एन पाई अटैच कर लो। फोर्थ वन do yourself, खुद से ट्राई करो। फिफ्थ देखो क्या कर रहा है तुमसे, tan square x plus three, अच्छा tan cube x plus three and all those. ठीक है, अब इस क्वेश्चन को देखते हैं फिफ्थ वाले को। तो फिफ्थ वन देखो क्या कर रहा है तुमसे फाइनली। तो fifth says tan square x plus three greater than three tan x plus tan square x. ठीक है, और यहाँ पे I think tan cube x है। ठीक है, तो इन सबको लेफ्ट हैंड साइड भेजो, तो what you will get, tan cube x minus of tan square x plus three minus three tan x greater than zero. So from here take tan square x as common, you will get tan x minus 1. Take minus 3 as common, take tan x minus 1. Now take tan x minus 1. Tan square x minus 3 is tan x plus root 3. Tan x minus of root 3. तो इसको नंबर लाइन जैसा ट्रीट करो। क्रिटिकल पॉइंट और minus root three one root three positive चाहिए। तो तुम्हारा सॉल्यूशन क्या आया फाइनली, एक आया tan x lies between minus root three to one union, एक आया tan x greater than root three. तो tan x minus root three से वन, तो ये आ गया माइनस पाई बाई थ्री से pi by four union x greater than pi by three से पाई बाई टू। तो फाइनल आंसर क्या लिखोगे, x belongs to union, domain पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बाउंड्री पे एन पाई ऐड करते चलो।
ठीक है, union n pi plus pi by three से n pi plus pi by two, ये तुम्हारा आंसर आ गया एन बिलोंग्स टू इंटीजर। ठीक है, फिफ्थ, इसको two sine x into cos x लिखो, दोनों तरफ कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर दो, टेन के टर्म में इनइक्वलिटी आएगा। ठीक है, और उसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ रहा होगा tan x belongs to root two minus one से one, root two minus one twenty two and half की वैल्यू होती है पाई बाई एट की। ठीक है, अब इसको सॉल्व करो। तो बच्चे इतना ही जानना है ट्रिगोनोमेट्रिकल इनइक्वेशंस में, और बाकी तुम लोग जितने भी डीपीपीज दिए हुए हैं उन सबको कंप्लीट कर लो। ठीक है।